जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों।
सावन का महीना भगवान शिव शंकर को बहुत प्रिय होता है। वैसे तो भोलेनाथ बहुत भोले हैं, उन्हें आप थोड़ी सी पूजा करके भी प्रसन्न कर सकते हैं और वो बहुत जल्दी अपने भक्तों पर प्रसन्न होकर उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। लेकिन अगर आप सावन के सोमवार में भोलेनाथ को जल चढ़ाते हैं तो भोलेनाथ और जल्दी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि सावन का महीना भोलेनाथ का प्रिय महीना होता है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे कुछ महा उपाय जिनको आप सावन सोमवार के दिन करते हैं तो आपकी जो भी समस्या है, जो भी मनोकामना है, जैसे आपको धन की कमी है या आपके काम में तरक्की नहीं हो रही है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, आपकी दुकान में कस्टमर नहीं आ रहे हैं, आपके ऊपर बहुत कर्जा हो रखा है, या आपको कोई ऐसी बीमारी है जो पीछा ही नहीं छोड़ रही है, या आपकी शादी में कोई देरी हो रही है, या आपकी कोई भी ऐसी परेशानियां जो आप चाहते हैं जल्द से जल्द उन परेशानियों से छुटकारा पाना, साथ ही आपके घर में आर्थिक तंगी है, पैसे का अभाव बना रहता है, पैसा आता है लेकिन चला जाता है, तो ये सारी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए सावन के सोमवार के दिन आप इनमें से कोई भी एक महा उपाय करिए और देखिए आपकी वो समस्याएं दूर हो जाएंगी। दोस्तों, जो मैं उपाय आपको बता रही हूँ ये शिव महापुराण में लिखे गए उपाय हैं, तो ये उपाय बहुत ही कारगर हैं। ये उपाय आपको बहुत जल्दी रिजल्ट देते हैं। बस आपको इन उपायों को सही तरीके से करना है और इन उपायों को आपको पूरी श्रद्धा के साथ करना है। सावन के महीने में आपने देखा है कि मंदिर में बहुत भीड़ होती है। जो लोग रोज मंदिर जाते हैं वो तो मंदिर जाते ही हैं, साथ ही जो लोग कभी-कभी मंदिर जाते हैं वो भी सावन के महीने में या सावन सोमवार पर शंकर जी के मंदिर ज़रूर जाते हैं ताकि उन्हें जल अर्पण करके उन्हें प्रसन्न कर सकें। और हमारे भोलेनाथ इतने भोले हैं कि अगर आपने सच्चे दिल से सच्ची श्रद्धा के साथ भोलेनाथ को जल अर्पण करा है रोज, तो भी वो आपकी मनोकामना पूरी कर देंगे। तो दोस्तों, आपको ऐसे छोटे पांच उपाय बता रही हूँ जिन उपायों को करके आप अपनी मनोकामना शंकर जी से मनवा सकते हैं, वो आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इस बार दो सावन के महीने पड़ रहे हैं, यानी कि इस बार आठ सावन सोमवार पड़ रहे हैं और इस बार भगवान ने आपको मौका दिया है कि आप आठ सावन सोमवार भोलेनाथ को प्रसन्न करके आप उनसे अपनी मनोकामना पूरी करवा सकते हैं। तो इन आठ सोमवार आप इनमें से कोई भी उपाय करके देखिए, आपकी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। तो सबसे पहला उपाय है, वैसे तो आप नॉर्मल जल चढ़ाते हैं शंकर जी को, अच्छी बात है, लेकिन सावन के सोमवार में आप छोटा सा उपाय कर लीजिए। आप जल का लोटा लेकर मंदिर जाते हैं, उसमें आपको गंगा जल ज़रूर डालना है। अगर आपको कमल के फूल मार्केट में मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, तो आप कमल के फूल शंकर जी को ज़रूर अर्पण करिए सावन के महीने में। ये बहुत ही आसान सा तरीका है शंकर जी को प्रसन्न करने का, क्योंकि भगवान विष्णु ने भी सावन के महीने में शंकर जी को कमल के फूल चढ़ाकर ही प्रसन्न किया था। तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको अगर कमल का फूल मिलता है, बहुत अच्छी बात है। आप सावन के हर सोमवार शंकर जी को कमल का फूल ज़रूर अर्पण करिए और जो लोटा आप पानी का लेकर गए हैं वो भी चढ़ा दीजिए और अपनी मनोकामना बोल दीजिए। अगर किसी कारणवश आपको कमल के फूल नहीं मिल पा रहे हैं तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको कमल गट्टा मार्केट में पूजा की दुकान पे आसानी से मिल जाता है। वो कमल गट्टा आपको लेना है और उस पानी के लोटे में वो कमल गट्टा डालना है। शंकर जी के ऊपर जाकर जल चढ़ा देना है। जब आप जल चढ़ा रहे हैं उस समय आपको अपनी मनोकामना बोलनी है और श्री शिवाय नमस्तुभ्याम बोलना है या ओम नमः शिवाय का जाप भी आप कर सकते हैं। ऐसा आप करिए और जब आप जल चढ़ा देते हैं तो जो कमल गट्टा है उसको आप वापस अपने घर लेकर आइए। उसी कमल गट्टे को आप हर सोमवार को लेकर जा सकते हैं। इन आठों सोमवार को आप उसी कमल गट्टे के साथ मंदिर में जाकर जल चढ़ाइए और बाद में जब वो आठवां सोमवार आपका हो जाएगा तो उस कमल गट्टे को आप लाकर अपने लॉकर में रख दीजिए और देखिए भोलेनाथ आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। ये बहुत ही छोटा सा उपाय है क्योंकि कमल गट्टे में माता लक्ष्मी का भी वास होता है। दूसरा उपाय है कि बेलपत्र आपको आसानी से मिल जाता है, आपको बेलपत्र लेना है और बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं, ये आप सब जानते हैं। तो उसमें से जो नीचे वाली दो पत्तियां होती हैं उन पर लाल चंदन आपको लगाना है। सिर्फ आपको बिंदी नहीं लगानी है, आपको पूरा उसको कलर कर देना है लाल चंदन को। आपको लाल चंदन से वो दोनों पत्तियां रंग देनी है, पूरा कवर कर देना है उनको लाल चंदन से। उसके बाद जो एक पत्ती है, जो बड़ी बीच वाली पत्ती है, उस पत्ती पर आपको गाय का घी मलना है। आपको उस पत्ती पर गाय का घी लगाना है और उसके बाद आप शंकर जी के मंदिर में जाकर उस बेल पत्ती को इस तरीके से रखना है कि जो भी सामान आपने उसके ऊपर लगाया है, चंदन और घी, इन दोनों को आपको अशोक सुंदरी वाले स्थान पर, यानी कि जहाँ पे जलहरी होती है वहाँ पर बीच में जो मोटी सी लाइन होती है वो है अशोक सुंदरी का स्थान, उस स्थान पर आपको उल्टा करके रखना है। यानी कि जो घी और चंदन लगा है वो अशोक सुंदरी को छूना चाहिए। ये आपको करना है और ये करते हुए आपको अपनी मनोकामना बोलनी है। साथ ही पानी का जो आप लोटा लेकर गए हैं उसमें भी आपको लाल चंदन घोल लेना है, वो भी आपको शंकर जी को अर्पण करना है।
ये उपाय आप करके देखिए, अगर आपके काम में बरकत नहीं हो रही है, आपका काम रुका हुआ है, व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही है, तो आपका वो काम चलने लगेगा, आपके व्यापार में उन्नति होने लगेगी। ये उपाय आप ज़रूर करके देखिए। तीसरा उपाय है कि आपको बेलपत्र का जो पेड़ होता है, उस पेड़ के नीचे आपको घी का दीपक ज़रूर जलाना है। आपके मंदिर में अगर बेलपत्र है तो आप मंदिर में जाकर घी का दीपक ज़रूर जलाएं। सावन सोमवार के प्रदोष काल के समय में आप ये उपाय करिए और देखिए, आठों सोमवार आप ये उपाय करिए और देखिए कि आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं वो ज़रूर पूरी होंगी। चौथा उपाय है, आपको इन आठों सोमवार में से किसी भी एक सोमवार के दिन बेलपत्र के पेड़ के नीचे किसी भी ब्राह्मण को या ब्राह्मण का जो बच्चा है उसको आपको खीर खिलानी है। ये छोटा सा काम है, ये काम आपको ज़रूर करना है। आठ सोमवार में से किसी भी एक दिन आप ये काम कर दीजिए और देखिए आपके घर में अगर धन संपदा की कमी है या रुकता नहीं है पैसा तो वो रुकना शुरू हो जाएगा। आपके साथ कर्ज की प्रॉब्लम है तो वो भी आपकी दूर हो जाएगी। पांचवा उपाय है कि आपके घर में पैसा आता है, रुकता नहीं है, या व्यापार चल रहा है लेकिन उसमें बढ़ोतरी नहीं हो रही है, बरकत नहीं हो रही है। साथ ही अगर कोई बीमारी आपको है या कोई बड़ी मुसीबत है जिससे आप परेशान हैं, जो पीछा ही नहीं छोड़ रही है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, पांचवा महा उपाय है। इसके लिए आपको किसी भी शिवजी के मंदिर में बेलपत्र का पेड़ होगा, उस पेड़ के नीचे आपको एक दिया लेना है। उस दिए में आपको दो बत्तियां लगानी है, लंबी वाली बत्तियां दो तरीके की होती है, गोल और लंबी। तो आपको लंबी बत्ती लगानी है दोनों तरफ मुंह करके। वो लंबी बत्ती आपको लगा करके देसी घी का दीपक जलाना है। साथ ही उसके अंदर आपको एक चावल का दाना डालना है बस। और उसको जलाने के बाद आपकी जो भी परेशानी है उस परेशानी को बोलते हुए वो दीपक मंदिर में या फिर बेलपत्र के पेड़ के नीचे आप ये दीपक जला दीजिए। ये उपाय अगर आप सावन के हर सोमवार करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं कर सकते हैं तो किसी भी एक सोमवार को ये उपाय करके देखिए, आपके घर में कोई भी मुसीबत आने वाली होगी वो आते आते रह जाएगी। आपके घर में जो भी समस्या है वो सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। दोस्तों ये उपाय करके देखिए आप, भोलेनाथ आपकी सारी मनोकामनाएं जरूर पूरी करेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में भोलेनाथ के लिए ओम नमः शिवाय जरूर लिख दीजिए। धन्यवाद।